सल्मान खान के साथ जैपूर एरपोर्ट पर कुछ ऐसा हुआ जो आपको हैरान कर देगा दरसल मंगलवार को सल्मान खान जैपूर पहुंचे थे और उनके साथ यहां पर यूलिया वंतूर भी थी जैसे ही सल्मान के आने की खबर लोगों को लगी एरपोर्ट पर भारी भीर जमा हो गई पहले तो सल्मान खान नॉर्मल रहे लेकिन जैसे जैसे भीर बढ़ने लगी उनके चेहरे पर पर परिशानी साफ तोर पर नज़र आने लगी क्योंकि इस दोरान उनके साथ यूलिया वंतूर भी वहां पर थी सल्मान को भीर में फसाद एक उनके बॉडिगार्ट शेरा मदद के लिए आ गया है लेकिन भीर इतनी जादा थी कि शेरा भी कुछ नहीं कर पाए फिर वहां मौझूद पुलिस वालों को आगे आना पड़ा जिसके बाद सल्मान और यूलिया सही सलामत बाहार निकल पाए दरहसल सल्मान खान यहां दिव्यांग बच्चों के विशेश केंद्र उमंग का आपचारिक उद्गार्डन करने पहुँचे थे इस दोरान सल्मान खान ने बच्चों से मुलाकात की और बच्चों के साथ केक भी काटा सल्मान ने कहा कि वो उमंग से कई सालों से चुड़े हैं इस समय इस केंद्र में लगभग 300 बच्चे हैं कुछ बच्चे तो यहां विशेश प्रस्रिक्षन हासल कर आतनिर्बर होने को हैं सल्मान खान के उमंग केंद्र में आने की खबर फैलने के बाद शिप्रापत पर उमंग केंद्र के बाहर उनके प्रशंसकों की भीड लग गई हाला कि सल्मान कारेकरम से लगभग देड़ घंटे की देरी से पहुँचे लेकिन फैंस तब तक डटे रहे और सल्मान खान का इंतिजार करने लगे हाला कि पुलिस को उन्हें काबू करने में भारी मशकत का भी सामना करना पड़ा बैरहाल हमारे इस वीडियो में बस इतना ही लेकिन बाकी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले